Hello friends, good morning to all of you. आज है 22 फरवरी 2020 और आज के सारे टॉप करंट अफेयर्स हम लोग देखने वाले हैं और इस वीडियो में जितने भी करंट अफेयर्स हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। और एक चीज़ मैं आज क्लियर कर दूं दोस्तों, मैं करंट अफेयर्स के क्वेश्चन रिपीट नहीं करता हूं, तो आप इस चीज़ को डेली करंट अफेयर्स देखोगे तभी आपका कवर अप हो पाएगा और मंथली करंट अफेयर्स देखोगे तो आपका अच्छे से रिवीजन हो पाएगा। तो टोटल सॉल्यूशन है ये आपकी तैयारी का। साथ ही साथ हम इस करंट अफेयर्स में डेली में लगभग 100 से 150 जीएस के फैक्ट्स रिवीजन करते हैं और मैप भी इंक्लूड करता हूं ताकि जो है आपकी हर तरीके से तैयारी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो, जो कि आज के जनरल कंपटीशन की बहुत बड़ी डिमांड हो। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि इसकी आप पूरी वीडियो देखें ताकि बीच में छोड़ने वाले की तैयारी अधूरी रह जाती है। और इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन है, जीएसआई ने कहाँ 3000 टन सोना की खोज की है? ये यूपी स्पेशल क्वेश्चन है और यूपी के एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो ये जो है ऑप्शन ए सोनभद्र, वाराणसी, लखनऊ, कुशीनगर। तो ये जो है सोनभद्र में इसकी डिस्कवरी की गई है। सोनभद्र की एक जगह है सोन पहाड़ी, तो इसका नाम भी है सोन, तो आप इसे कनेक्ट भी कर पाएंगे, ये आप याद। Geological survey of India GSI का फुल फॉर्म है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और वाराणसी से आपको क्या याद आता है? वाराणसी से जो है अभी प्रधानमंत्री मोदी ने एक काशी महाकाल एक्सप्रेस की शुरुआत की थी, जिसके बारे में मैंने पिछले करंट अफेयर्स में बताया भी है कि ये इंदौर, उज्जैन और वाराणसी के काशी विश्वनाथ तीनों जगह भ्रमण करेगी। और ये जो है तीसरी प्राइवेट ट्रेन है आईआरसीटीसी की, तो आप इसका नाम जरूर याद रखिए, तीसरी प्राइवेट ट्रेन आईआरसीटीसी की। लखनऊ से आपको क्या याद आता है? लखनऊ जो है राजनाथ सिंह की कंस्टिट्यूएंसी है और लखनऊ के चार बाग स्टेशन पे भारत का पहला जो है हेल्थ एटीएम खोला गया है। हेल्थ एटीएम खोला गया लखनऊ के चार बाग, ये पूछा गया है एग्जाम में, इसलिए जरूरी है। कुशीनगर में भारत का पहला ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी खुलने वाला है और लखनऊ में एक और अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम भी खुलने वाला है। तो ये सारे चीज़ें फैक्ट्स जो है आप याद रखेंगे। और नवाबों का शहर किसे कहते हैं? लखनऊ को। चलिए आगे बोलते हैं, आगे बढ़ते हैं। किसको अभी हाल ही में प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? ये most important VVI current affairs है। Option A Amarjeet Sinha, B Bhaskar Kulabe, C Harshvardhan Shringla, D A and B. तो इसमें जो ऊपर के ए एंड बी हैं यही जो है इसके राइट आंसर होंगे। ये अभी प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अब बात करते हैं हर्षवर्धन श्रृंगला। हर्षवर्धन श्रृंगला अब नए जो है हमारे फॉरेन सेक्रेटरी बन गए हैं, विदेश सचिव, और ये जो है यूएस के एम्बेसडर थे। तो ये पहले वहाँ के एम्बेसडर थे, अब इन्हें फॉरेन सेक्रेटरी का पोस्ट दे दिया गया है इंडिया और इंडिया के। और पुराने कौन थे? विजय केशव गोखले। तो ये इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। तो आपको ये सब याद होना चाहिए ज़रूर, क्योंकि ये सब पूछा ही जाता है। चित्र भारती फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ हो रहा है? ऑप्शन ए अहमदाबाद, महिसागर, भावनगर, गांधीनगर। तो इसका जो है गुजरात यूनिवर्सिटी अहमदाबाद में इसका आयोजन किया जा रहा है, चित्र भारती फिल्म फेस्टिवल, और ये दो दिन का आयोजन है, गुजरात यूनिवर्सिटी अहमदाबाद। दोस्तों गुजरात से सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपको बताने वाला हूँ।
गुजरात के अहमदाबाद में ही मोदी और ट्रंप की जो है ये लोग मीटिंग करने वाले हैं और बहुत बड़ा सात लाख लोगों का रोड शो अटेंड करने वाले हैं। और एक और ख़ास बात बता दूं, इस स्टेडियम का ये लोग उद्घाटन करेंगे, वो कहाँ है? तो वो है मोटेरा गुजरात में, ठीक है। मोटेरा प्लेस जो है वो अहमदाबाद में मोटेरा जगह है, वहीं पे ये स्टेडियम बना है और इसमें एक लाख लोग एक साथ एटलीस्ट बैठ सकते हैं, तो ये इसकी खासियत है। तो आपको ये ज़रूर याद रखना है प्लेस का नाम। गुजरात के अहमदाबाद से आपको क्या याद आता है? अहमदाबाद में ही सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूसरी ऊंची मूर्ति भी बनाई गई है, तो ये आपको याद रखना है। अब आते हैं महिसागर में। तो गुजरात के महिसागर में पहला जो है डायनासोर संग्रहालय भारत का खोला गया है। भावनगर में इंटरनेशनल स्तर पे भी भावनगर में पहला सीएनजी टर्मिनल खोला गया है इंटरनेशनल स्तर का, ठीक है। और गांधीनगर की अगर बात करें तो गुजरात के गांधीनगर में बैटरी से चलने वाले सिटी बस सर्विस का शुरुआत किया गया है, जो कि आपके करंट अफेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट गुजरात से रिलेटेड जरूर याद रखिए। गुजरात की राजधानी कहाँ है? गांधीनगर। और गुजरात में जो है आपको कुछ कच्छ, कच्छ की रण, कच्छ जो है ये आपको याद होना चाहिए। और गुजरात के कुछ हम लोग नेशनल पार्क्स को जरूर देख लेते हैं, रिवीजन हो जाएगा। गुजरात का जो पहला नेशनल पार्क है वो है ब्लैक बक, दूसरा है गिर नेशनल पार्क, तीसरा है मरीन नेशनल पार्क और चौथा है वंसदा नेशनल पार्क। तो इसका मैंने ट्रिक भी बताया था, मैरी जी का ब्लैक बंस गुजर गया। तो इससे जो है इस तरीके के ट्रिक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। देश के 105 नेशनल पार्क को मैंने ट्रिक से बहुत ही सिंपल भाषा में ट्रिक से याद कराया है। जैसा कि आप ट्रिक अभी मैंने आपको बताया, तो आप उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हो और उसे देख सकते हो, क्योंकि हर एग्जाम में ये पूछा ही जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेटर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने का निर्णय किया है? और ये इंडियन के बारे में बात है, तो ऑप्शन ए प्रज्ञान ओझा, जसित मलिंगा जो है और सचिन तेंदुलकर। तो इसमें जो है प्रज्ञान ओझा ने ये डिक्लेरेशन किया है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान होना चाहिए। जसित मलिंगा जो है श्रीलंकाई प्लेयर हैं, जिन्होंने भी ये अनाउंसमेंट कर दिया है रिटायरमेंट का। सचिन तेंदुलकर को है इन्हें, इन्हें, इन्हें Laureus sport movement of the award मिला था, मैंने पिछले करंट अफेयर्स में बताया था, और ये आपके रिवीजन हो रहा है। साथ ही साथ जो है कुमार संगकारा एक स्पेशल नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि ये जो है मैरीलिबोन क्रिकेट क्लब के पहले अश्वेत मतलब नॉन वाइट प्रेसिडेंट वहाँ के बने हैं, तो ये जरूर नाम याद रखिएगा क्रिकेट से रिलेटेड। अगला जो है क्वेश्चन, सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए दस फरवरी, दो फरवरी, बीस फरवरी, चार फरवरी। तो ये जो मनाया गया ट्वेंटी फरवरी को मनाया गया सामाजिक न्याय दिवस। दो फरवरी को क्या मनाया गया? वेटलैंड दिवस। चार फरवरी को क्या मनाया गया? कैंसर दिवस। और कैंसर दिवस की थीम क्या थी? I can and I will. और वेटलैंड दिवस जो दो फरवरी थी इसकी थीम क्या थी? Wetland and biodiversity. अब बात करेंगे हम लोग दस फरवरी को क्या मनाया गया, तो ये मनाया गया दाल दिवस, ठीक है। और ग्यारह फरवरी को क्या मनाया गया? ये मनाया गया यूनानी डे। प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लीजिए, कॉपी पेन लेके बैठे, क्योंकि आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ और रिवीजन ऑटोमेटिक हो रहा है आपका। उसके बाद जो है तेरह फरवरी को वर्ल्ड रेडियो डे भी मनाया जाता है। रेडियो डे तो आपको याद होगा, लेकिन नेशनल वीमेन डे मनाया जाता है। इंटरनेशनल तो आठ मार्च को है, नेशनल वीमेन डे तेरह फरवरी को। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप जरूर याद रखिए, बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, राम मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है?
तो आपको पता है सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार एक राम मंदिर ट्रस्ट बनाना है जो मंदिर निर्माण का कार्य देखेगी। तो option A Nritya Gopal Das, GC Murmu, R K Mathur, T Soundararajan. तो ये सब जो है न्यूली अपॉइंटेड हैं, इसलिए सब चीज़ों को हम लोग देखेंगे। इसमें नृत्य गोपाल दास जो है राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष बनाए गए हैं और जीसी मुर्मू ये जो है जब जम्मू एंड कश्मीर और लेह लद्दाख रीजन अलग हुआ तो जीसी मुर्मू जो है जम्मू एंड कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर बने और आर के माथुर जो हैं वो लद्दाख रीजन के लेफ्टिनेंट गवर्नर बने। टी सौंदरराजन ये जो है तेलंगाना की पहली महिला गवर्नर हैं। तो ये सब आपको याद रखना है। दिल्ली पुलिस ने उबर के साथ मिलकर कौन से अभियान शुरू किया है? तो ऑप्शन है हिम्मत प्लस, योधावू, पार्थ। तो ये जो है दिल्ली पुलिस ने शुरू किया है यो हिम्मत प्लस। हिम्मत प्लस जो है अब ये किस लिए शुरू किया गया है ये समझिए। वहाँ जो है सेक्सुअल वायलेंस जो होते हैं, जो एक तरीके से छेड़खानी महिलाओं के साथ और महिलाओं की सुरक्षा के लिए ये उबर के साथ मिलकर शुरू किया। यहाँ जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो क्या है, तो ये जो है आप ये शुरू किया गया है उबर, उबर जो टैक्सी ऐप है उसके लिए, और उबर शुरू किया गया है दिल्ली पुलिस मिल के। हिम्मत प्लस इसका नाम है। अब बात करते हैं, चूँकि ऑप्शन में और भी रहेगा, ओला दे सकता है, रैपिडो दे सकता है, तो आपको ये कंफर्म रहना है कि ओला, उबर। और योधाऊ क्या है, योधाऊ के बारे में अगर मैं बात करूं तो योधाऊ जो है वो केरला सरकार के द्वारा जो है ड्रग्स और उसकी इलीगल तस्करी, ड्रग्स जो होता है उसकी इलीगल तस्करी को रोकने के लिए ये अभियान शुरू किया गया है। दोस्तों मैंने पिछले करंट अफेयर्स में ये बताया था कि पार्थ जो है एक स्कीम लॉन्च की गई है, ये क्या है इसके बारे में प्लीज़ आप अगर पिछला करंट अफेयर्स देखे होंगे आपको याद होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप लोग कमेंट बहुत कम करते हैं, इससे आपको पता चलता है कि इंटरेस्ट कितना कम है और सिलेक्शन के कितने चांसेज हैं। तो प्लीज़ सर्च करें, देखें, पुराने करंट अफेयर्स भी देखें और मुझे बताएँ। बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल कितने टाइम का होगा? ऑप्शन ए तीन साल, बी पाँच साल, सी एक साल और डी दो साल। तो ये विधि आयोग का कार्यकाल होता है तीन साल। और आपको मैं बताया था पिछले भी कि जो दो हज़ार अठारह में पिछला जो इक्कीसवां विधि आयोग था उसका ख़त्म हो गया टर्म, तो ये दो हज़ार अठारह का के बाद से बाईसवें विधि आयोग आए हैं। अब एक और चीज़ का कार्यकाल हम लोग देख लेते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो है एक नया पोस्ट इंडिया में क्रिएट किया गया है, उसका भी कार्यकाल जो है या तो पैंसठ साल रिटायरमेंट एज है या फिर तीन साल है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको याद रखना चाहिए। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ पे भी हमने एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो बनाया है जिस जो आपके काम आने वाला है। अगला क्वेश्चन है, रन फॉर इंडिया टी का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो ये जो है ऑप्शन ए त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। तो सबके बारे में हम लोग स्पेशल फैक्ट देखेंगे। तो इसका जो रन फॉर इंडिया टी का आयोजन किया जा रहा है त्रिपुरा में। और त्रिपुरा से स्पेशल फैक्ट्स मैंने क्या बताया था, त्रिपुरा के जो सीएम हैं वो तो विप्लव कुमार देव हैं ही, और इसके साथ मैंने ये कहा था त्रिपुरा के बारे में कि यहाँ पे जो है भारत बांग्ला जो है टूरिज़्म या पर्यटन सम्मेलन का आयोजन हो रहा है। भारत बांग्ला पर्यटन सम्मेलन का आयोजन कहाँ हो रहा है? ये त्रिपुरा में हो रहा है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये दोनों चीज़ें त्रिपुरा से रिलेटेड है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो आपको ये याद होना चाहिए। अब बात करते हैं त्रिपुरा में कुछ नेशनल पार्क है, please note it down. Bison national park जो है वो त्रिपुरा में है और क्लाउडेड लेपर्ड, क्लाउडेड लेपर्ड ये भी नेशनल पार्क जो है वो त्रिपुरा में है। अब जो है मिजोरम, मिजोरम की बात करेंगे हम। मिजोरम को कहते हैं लैंड ऑफ थंडर्स और यहाँ जो है बहुत ही प्राकृतिक सुंदरता के लिए ये फेमस है। और मिजो हिल्स जो है वो कहाँ है? तो ये मिजोरम में ही है। मैंने पिछले करंट अफेयर्स में इसका मैप भी दिखाया था, तो अगर आपने पिछला नहीं देखा हो तो आप जाके देख सकते हो, ठीक है। और इसके बारे में अगर बात करें मिजोरम में तो दो नेशनल पार्क है, मुरलेम नेशनल पार्क और मुरलेम नेशनल पार्क और फांगफुई नेशनल पार्क। फांगफुई, प्लीज़ इसे नोट it down कर लें, फांगफुई नेशनल पार्क। और ये अरुणाचल प्रदेश की अगर बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में दो नेशनल पार्क है, नामदफा और मो-, मोलिंग। तो मैंने बताया था नमो अरुणाचल इसका ट्रिक है, नमो अरुणाचल से आपको ये याद हो जाएगा। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट जरूर याद रखिए और इसके मैं मैप बार बार आपको दिखाता रहता हूँ। और अगर इसकी मैप की अगर बात करें तो आइए यहाँ पे मैप अवेलेबल भी है, आपको दिखाते हैं अब मैप के थ्रू। सिक्किम एक ऐसा स्टेट है जो, जो है ईस्ट साइड में भूटान, ऊपर चाइना और इस साइड में वेस्ट साइड में थोड़ा यहाँ कटा हुआ है, नेपाल से लगा हुआ है। तो थोड़ा सा आप ये समझ सकते हो। सिक्किम के ज़रूर याद रखिए। सिक्किम में को-, जो पूछा जाता है सबसे ज़्यादा क्या, तो खांगजेंग जोंग, खांगजेंग जोंग नेशनल पार्क भी है। ये कहाँ है? तो ये सिक्किम है, साथ ही साथ ये पर्वत श्रेणी भी है। तो पूछा जाता है खांग चेंग जोंग ये कहाँ है, तो ये सिक्किम में है, ठीक है। अब जो है मैंने ब्रह्मपुत्रा नदी के बारे में बताया था कि ब्रह्मपुत्रा नदी जो है अरुणाचल प्रदेश के तवांग से एंटर करती है और ये सबसे ज़्यादा असम में ट्रैवल करती है। और ब्रह्मपुत्रा को जो है जब बांग्लादेश में चली जाती है तो इसको किस नाम से जानते हैं, जमुना नाम से जानते हैं। और जब ये इंडिया में प्रवेश नहीं की रहती है तो ब्रह्मपुत्रा को सांगपो नदी कहते हैं। सांगपो जो है चीन में इसे कहते हैं और इसलिए इसे ब्रह्मपुत्रा को सांगपो कहते हैं, मतलब प्यूरीफायर। मैंने ये सब पढ़ा दिया है आपको, आप अगर नहीं देखे होंगे तो वो वीडियो जरूर देखिए क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। असम स्टेट की बात करें तो असम जो स्टेट है इसमें चार नेशनल पार्क है। असम जो है डिब्रू सैखोवा, काजीरंगा, मानस नामेरी और राजीव गांधी ओरांग। ओरांग, मानस नामेरी और डिब्रू सैखोवा, ये सब मैं डेली रिवीजन कराता हूँ। मेघालय का आपको पता ही है, मेघालय जो है गारो खासी जयंतिया के लिए फेमस है और गारो खासी हिल्स जो है मेघालय में है। दोस्तों आज हम लोग कुछ फिजिकल मैप की बात करेंगे आपको, क्योंकि इसमें तो मैं डेली बताता ही हूँ। सबसे जो ज़रूरी पूछा जाता है मिजो हिल्स कहाँ है, तो वो मिजोरम में है। और ईस्ट मणिपुर हिल्स आपको पता ही है मणिपुर में है। मणिपुर को मणिपुर में जो है कुछ नेशनल पार्क हैं उनका भी देख लेना चाहिए हमें। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, Keibul Lamjao national park आप यहाँ देख रहे होंगे, मैंने घेरा भी है मणिपुर में केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये जो है यहीं पे है। तो ये सब एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको याद रखना चाहिए। नागालैंड से अभी भारतीय और असम सरकार ने समझौता किया national democratic front of Bodoland से मिलके। और आप देख लीजिए किसका बॉर्डर किसके साथ लगता है, बांग्लादेश के साथ जो है वो त्रिपुरा का बॉर्डर लगता है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे बांग्ला, भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव मनाया गया। और मिजोरम जो है वो इधर म्यांमार से मणिपुर की बाउंड्री लगती है, नागालैंड की बाउंड्री लगती है, मिजोरम की बाउंड्री लगती है। तो ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, म्यांमार से किसकी बाउंड्री लगती है, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश सबकी बाउंड्री जो है म्यांमार से लगती है, ठीक है। असम की बाउंड्री नहीं लगती है और असम एक ऐसा स्टेट है जो कि नॉर्थ ईस्ट के सारे स्टेट से लगा हुआ है, इसे कहते हैं सेवन सिस्टर्स। तो सेवन सिस्टर्स में ये सारे स्टेट हैं, मेघालय और असम अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा। सिक्किम भी इसमें इंक्लूड है और ये ये जो है पश्चिम बंगाल का इलाका है, बीच में ये बांग्लादेश है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। और गंगा नदी को बांग्लादेश में जो है पद्मा के नाम से जाना जाता है और वेस्ट बंगाल में कौन से नाम से जाना जाता है, तो इसे जाना जाता है, प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कहाँ जाना, क्या जाना जाता है पश्चिम बंगाल में। और ये है माउथ ऑफ गंगा, यहाँ जो है बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है नदी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इससे पहले कि आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। इस वीडियो को आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं तो प्लीज़ लाइक कर दें, और इस चैनल पर अगर नए हैं तो बेल आइकन दबा के और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि जो है मेरे रिसेंट वीडियो की जो है आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और इसकी PDF जरूर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लें और दोस्तों को भी शेयर करें, अपने स्टडी ग्रुप में भी शेयर करें। चलिए अगला क्वेश्चन है, एथेनॉल डेटाबेस, एथनोलॉग डेटाबेस के हिसाब से दुनिया में सबसे ज़्यादा कौन सी भाषा बोली जाती है? तो ये जो है ऑप्शन है अंग्रेजी, बी मंदारिन, सी हिंदी और डी बांग्ला। तो ये मैंने लाइन से ही लिखा है, अंग्रेजी एक नंबर पे बोली जाती है, मंदारिन दो नंबर पे बोली जाती है, हिंदी जो है वर्ल्ड में तीसरे नंबर की भाषा बोले जाने वाली है, ठीक है। तो आपको वन टू थ्री जरूर याद रखना है, या फिर क्वेश्चन आपके सामने ये भी आ सकता है, एथनोलॉग डेटाबेस के अनुसार दुनिया की सबसे ज़्यादा तीसरी, तीसरे नंबर की भाषा कौन है जो बोली जाती है, तो कौन होगी? ये है हिंदी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, ये बहुत ही ज़्यादा वीवीआई टाइप क्वेश्चन है, इसलिए मैंने कहा है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का चौथा राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शन ए गुवाहाटी, भुवनेश्वर, नई दिल्ली और उदयपुर। तो ये जो है उदयपुर नहीं, ये उदयपुर है राजस्थान का, तो ये यहीं पे आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। और गुवाहाटी में क्या हो रहा है, तो यहाँ पे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया गया था। और उड़ीसा के भुवनेश्वर में अभी जो है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किया जाना है। तो आपको इस सब में कंफ्यूजन नहीं होना, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन उड़ीसा के भुवनेश्वर में होगा। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट जो हैं आपके बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, इसलिए इनको पूरा ध्यान से देखें और अच्छे से अपनी रिवीजन जरूर करें, ताकि इसी से आपकी सिलेक्शन पक्की होगी। नई दिल्ली में क्या हो रहा है? नई दिल्ली में एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें जो कल की दो विजेता थी गोल्ड मेडलिस्ट, उनका नाम भी मैंने एंटर किया है, तो कल अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिए। उदयपुर के बारे में मैंने बता दिया। E S P N, E S P N India sports person of the year award किसे किसे दिया गया है? तो ऑप्शन है पीवी सिंधु, सौरभ चंद्री, दीपक पुनिया, पुलेला गोपीचंद। तो इसमें इन सब लोगों को अवार्ड तो दिए गए हैं कोई ना कोई, तो हम लोग ये देखेंगे कि किसको कौन से अवार्ड से नवाजा गया है।
पहला जो है पीवी सिंधु, इन्हें फीमेल कैटेगरी में sports person of the award दिया गया है, ठीक है। मेल कैटेगरी में दिया गया है सौरभ चौधरी को, तो please note it down. Deepak Punia को दिया गया है emerging player of the year year का अवार्ड, ठीक है, emerging player of the year का अवार्ड। और पुलेला गोपीचंद को कोच ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना चाहिए। अब साथ ही साथ कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हम लोग देख लेते हैं। जो पीवी सिंधु हैं, इन्हें बैडमिंटन बी डब्ल्यू एफ का जो है अवार्ड इन्होंने पहली बार अपने नाम किया था, पहली इंडियन है इसलिए आपको ये याद रखना चाहिए। B W badminton world federation, ठीक है, ये चैंपियनशिप इन्होंने जीती थी और पहली बार इन्होंने भारतीय होते हुए ये अवार्ड अपने नाम की थी। सौरभ चौधरी जो है शूटर हैं, दीपक पुनिया रेसलर हैं और पुलेला गोपीचंद जो है वो कोच हैं। अगला जो है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए जो है A K Mohanty, A P Maheshwari, A P Maheshwari, Arvind Krishna, Sanjay Kothari. तो ये जो है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जिसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौंसठ में एक्ट के द्वारा की गई थी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। और ये जो है करप्शन को रोकने का काम करती है और ये संजय कोठारी को इसका जो है अपॉइंट किया गया है आयुक्त के हेड के रूप में। अब बात करते हैं <clears throat> ए के मोहंती, इन्हें बार्क के हेड के रूप में, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के हेड के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला जो है ए पी माहेश्वरी, इन्हें सी आर पी एफ के डायरेक्टर जनरल के रूप में अपॉइंट किया गया। अरविंद कृष्णा, ये जो है ये तो ये जो है आईबीएम कंपनी जो है, जो कि इंटरनेशनल इंटरनेट बिजनेस मशीन जो है अमेरिकन कंपनी, उसके ये सीईओ के रूप में अपॉइंट किए गए हैं और ये भारतीय के लिए बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है। आईबीएम जो है आईटी कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है, आपको ये पता होना चाहिए। तो इसके सीईओ बनाएगा अरविंद कृष्णा जो कि इंडियन है। तो इसके सारे जो अलग से फैक्ट्स हैं वो हमने देख लिया। अगला क्वेश्चन है केंद्रीय सूचना आयोग। जैसे दोस्तों ये है सीवीसी और ये सीआईसी, इसका जो हेड किसे बनाया गया है? तो ये ऑप्शन है विमल जुल्का, ये राइट आंसर है, इन्हें ही ये हेड बनाया गया है, तो आपको ये याद रखना चाहिए। राजीव बंसल कौन है? तो ये एयर इंडिया के सीएमडी बनाए गए हैं राजीव बंसल। चूंकि एयर इंडिया बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में था तो आपको ये ध्यान होना चाहिए। अब जो है प्रमोद अग्रवाल, ये जो है क्या है, कोल इंडिया लिमिटेड के, कोल सीआईएल के इन्हें प्रेसिडेंट के रूप में या फिर आप सीएमडी कह लो, सीएमडी के रूप में इन्हें अपॉइंट किया गया है Pramod Agarwal, coal India limited CMD. अगला जो फैक्ट है, किस राज्य ने अटल कैंटीन खोलने की योजना बनाई है? तो इसमें पहले तो ये समझ लीजिए अटल कैंटीन जो है ये मजदूरों और किसानों के लिए खोला जाएगा और ये राज्य है हरियाणा जिसने अटल कैंटीन खोलने की घोषणा की है और इसमें जो है बहुत ही कम सस्ते दर पे ये दिए जाएंगे। तो हरियाणा सरकार की योजना है अटल कैंटीन जो है योजना यहाँ की है। इसी के साथ जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का ये सीरीज जो है आज का वीडियो समाप्त होता है। लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और thank you so much for.